बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि हम बकरी पालन कैसे स्टार्ट करें, गावन बकरी से, बच्चे वाली बकरी से या पहलन पार्ट से या खाली बकरी से। तो आपको तीन चार ऑप्शन इसमें आते हैं तो इसमें से मैं आपको ऑप्शन चुन चुन के बताऊंगा और फ़ायदे और नुकसान सब बताऊंगा। तो वीडियो पूरा देखें और कमेंट करके जाए, क्या सही लगा क्या गलत लगा आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो सबसे पहला डाउट, क्या आप कौन सी बकरी से बकरी पालन चालू करें। तो मेरा कहना आएगा कि आपके तरफ जो भी आपकी गांव की नस्ल है, गौरान नस्ल है बोलेंगे जो, तो वही जैसी उस्मानाबादी, गौरान बकरी, इससे स्टार्ट करें। और इसमें भी आपका यही मसला है कि गा, गावन से स्टार्ट करें या किससे स्टार्ट करें। तो मेरा कहना तो यही है कि आप खाली बकरी लो, वो क्यों मैं आगे बताऊंगा। आप अगर कभी ऐसी पहलन पाटा, उस्मानाबादी पहलन पाटा से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके इसमें दो परेशानियां और एक फ़ायदा है। कि फ़ायदा तो ये है कि आपको हिसाब से मिल जाएंगी, कम कीमत में मिल जाएंगी, सात आठ हज़ार में बड़ी पार्ट मिल जाएंगी। और नुकसान ये है कि आपको इसको एक साल संभालना पड़ेगा और ये छः महीने बाद, दो एक दो चार महीने के बाद ये लगेंगी और छः महीने के बाद बच्चे देंगी, छः महीने के बाद पाँच महीने का बच्चा करे बाद ही इससे उत्पन्न आएगा। और दूसरी बात ये है कि आप कभी दूसरे से पार्ट लेते हो तो उसमें दो चीज़ों का फॉल्ट हो सकता कि पहला कि इसके मालक ने इसे बिकाया क्यों, कि दूध में कम है या बच्चे जल्दी फेंक देती या कुछ और कोई परेशानी। और दूसरा कि कि कुछ वजह हो सकती है इसमें, कुछ परेशानी हो सकती मतलब। और दूसरी बात आएंगी कि आप कौन सी बड़ी बकरी लो, पहली तो पार्ट मेरे हिसाब से तो लो ही मत, कि उसमें आपको टाइम भी लगेगा और कुछ फॉल्ट भी निकल सकता है। और दूसरी बात कि अपन बड़ी बकरी लिए तो आपको दो चीज़ों का फ़ायदा हो सकता है, वो दो चीज़ें एक एक से मैं समझाऊंगा। कि पहली बात, आप अगर दूध की बकरी लेते हो तो उसमें आप कभी एक बोकड़ डाल लो, दूध की बकरी सस्ती भी मिल जाती है और हिसाब से भी मिल जाती है और अच्छी भी मिलती है। और उसका दूध भी तो अपने को समझ में भी आता है कि कितना दूध देती है, क्या देती है। और उसमें आप कभी एक बोकड़ ला के रख दो तो आपकी बकरी पंद्रह एक दिन में पूरी बकरे लग जाती है। पूरी बकरे पंद्रह बीस दिन, एक महीने में तो पूरी बकरे लग जाएंगी और आपको इससे उत्पन्न भी जल्दी मिलता है और बकरे भी सस्ती मिलती है। जब बड़ी बच्चों के साथ बकरी बीस हज़ार की मिलती है तो यहाँ पे ये बकरी दस बारह हज़ार में मिल जाती है। और आपको दूध का भी फ़ायदा रहता है कि आप जितने दिन मतलब वो लगती नहीं तो उतने दिन दूध भी काट सकते हैं, दूध काट सकते हैं। आपको जो उत्पन्न मतलब आपको समझ में आ सकता है कि कैसे पाल सकते हैं, क्या बीमारी बीमारी सब। और बच्चों के बच्चों के साथ जो बकरी आती है तो वो महंगी भी आती है और उसमें बोले तो बच्चे के मरने का भी वो ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो सफ़र में से कहाँ से आता है क्या मालूम। और कोई कोई कभी व्यापारी कन से लाए तो व्यापारी क्या करते हैं, इसका बच्चा तोड़ के उसके नीचे, उसका बच्चा तोड़ के उसके नीचे, तो बच्चा पहले ही टेंशन में डिप्रेशन में रहता है और उससे बच्चे मरने के ज़्यादा चांस रहते हैं।
और उससे आपकी बकरी आपको आंग पे अपने ऊपर पड़ जाएँगी मतलब महँगी पड़ जाएँगी। कैसा कि बकरी सात, सत्रह, अठारह, उन्नीस ऐसी हज़ार की बकरी लाएँगे तुम, उन्नीस हज़ार की तो लाओ मत, जब स्टार्ट कर रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह, बारह ऐसी हज़ार की बकरी लाओ और खाली बकरी लाओ। बच्चे वाली में तो नुकसान है, नुकसान बोले वैसा नहीं, आपका अगर तजुर्बा है तो आप लाओ, क्योंकि तजुर्बे से बड़ा कोई उस्ताद नहीं रहता, गुरु नहीं रहता। अगर तुम छोटे बच्चों से चालू करना चाहते हो तो उसमें भी आपका लॉस लॉस होगा, क्योंकि कोई बोलता कि हम पहले छोटी पाटा लेंगे चार हज़ार की, पाँच हज़ार की तो इतनी छोटी पाट बोले तो आपको माँ के नीचे की मिलती है, आप उसको दूध छुड़ाएँगे तो कुरब जाएँगे मतलब जगहों पे रह जाएँगे। और फिर आपको कुछ नफ़ा नहीं, कुछ नहीं, उसको एक दो साल मेहनत करो, फिर लगेंगी, फिर मतलब बच्चे नहीं देंगे अच्छे, हाइट, छोटी सी हाइट में हो जाएँगी तो ऐसा करके फ़ायदा नहीं। तो माँ के नीचे बच्चे रहते, ऐसा बच्चा रहता, चार महीने का बच्चा। और वैसी अलग रहे तो छोटा सा हो जाता जगहों पे, कुरब जाता। तो उसको बच्चे को उसकी माँ से भी मत तोड़ो। और बहुत सारे लोग बोलते हैं हम बकरा पालन करेंगे, बकरी पालन करेंगे, बकरा पालन करेंगे। तो बकरा फार्म में भी ये होता है कि आप लाते तीन चार पाँच एक हज़ार का बुकुड़ लाते, फिर उसमें कुछ बीमारी निकलती, फॉल्ट निकलती, उसको दो एक हज़ार रुपये लगाते और बच्चे बाद उसको छः एक महीने संभाल के दस हज़ार में बिकाते, आठ हज़ार रुपये खर्चा करके दस हज़ार में छः महीने बाद बिकाते, फिर क्या पूरा आपको? तो सौ बात की एक ही है कि आपका अगर बजट हो तो आप बच्चे वाली बकरी से स्टार्ट कर सकते हो, या आपके पास बजट नहीं है तो आप मैं मेरे हिसाब से तो पहलन पार्टों के नान को पढ़ो ही मत, पहलन पार्ट दूसरे पार्ट, आप ऐसी तीसरे चौथे से खाली बकरी लाओ। खाली बकरी लाए तो एक बुकुड़ ला लो, पंद्रह बीस दिन या महीने भर में आपकी पूरी बकरे लग जाती है और आपको दूध का भी अंदाज़ रहता है कि कौन सी बकरी कितना दूध दे सकती है। और इसमें एक और फ़ायदा रहेगा कि आपकी बकरी आपको हिसाब से भी मिल जाएँगी और छः एक महीने के बाद आपकी उत्पन्न भी चालू हो जाएँगी और आपको परेशानी नहीं होगी कि बच्चे मर रहे, ये मर रहे, वो मर रहे, और आपको दूध का भी अंदाज़ समझ में आ जाएगा। और जो ऐसा अंदाज़ में लग गया कि पहले से बकरी हल्की है तो अगली बारी को जब गाभन रहेंगी तो उसे बिका दो। और आप एक अच्छा क्वालिटी वाला बुकुड़ रखो, थोड़ा महँगा ही रखो मगर अच्छा रखो। पूरी बकरे में एक बुकुड़ रखे तो नवे बुकुड़ से मतलब बड़े बुकुड़ से पंद्रह बीस दिन या महीने भर में पूरी बकरा गाभन हो जाती, लग जाती, हीट पहन के अपने आप लग जाती। ना आपको परेशानी करने की काम है, आप पहलन पार्ट कब लाओगे, कब बढ़ेंगी, कब बच्चे देंगी, कब बच्चे के पैसे आएँगे, वो नान को पढ़ के फ़ायदे नहीं। वो समझो यूनिक चीज़ रही कुछ तो वो पाल सकते हैं अपन। जैसा आपकी बकरी बहुत दूध वाली है, उसकी पहलन उसकी पार्ट है, उसको बड़ा करो, वो ऐसा कर सकते हैं आप। और आप कभी दस बच्चों में से दस के दस ही पाल रहे हैं और वो फेल बकरी का भी बच्चा उसमें से पाल रहे हैं और अच्छी बकरी का भी पाल रहे तो वो फिर कुछ बात की फ़ायदे की बात नहीं। आप आप उसको छः सात हज़ार रुपये लगा रहे हो और आठ हज़ार में बच्चा बिका रहे तो कुछ बात, कोई फ़ायदे की बात नहीं। तो मेरा कहना तो यही है कि आप खाली बकरी पालो, खाली बोले तो दूध वाली जल्दी लग जाएँगी, इसमें ज़्यादा बेनिफिट है। तो चलो अब ब्लॉग ख़त्म करते हैं।